नमस्कार दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल STOCK MARKET ANALYSIS पे स्वागत करता हूं। और जैसे कि हर रोज़ आपके लिए कुछ ना कुछ स्टॉक लेके आता हूं, ऐसे ही कल के लिए कुछ स्टॉक लेके आया हूं। हम लोग देखते हैं कल आ, मार्केट पे क्या मोमेंटम हो सकता है और कौन से कौन से स्टॉक पे हम बाय कर सकते हैं, कौन से कौन से स्टॉक पे सेल कर सकते हैं। बहुत सारा जानकारी मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से ज़रूर बताऊँगा। उससे पहले एक चीज़ ज़रूर बताऊंगा कि वीडियो को स्किप मत कीजिए, शुरू से आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और जो भी लेवल्स मैं आपको देने जा रहा हूं उन लेवल के ऊपर आप ज़रूर फोकस कीजिएगा, कहाँ पे बाई करना है, कहाँ पे सेल करना है, बहुत सारी नॉलेज आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलेगा। खास करके बहुत अच्छा मोमेंटम स्टॉक है और आपने अगर किसी ने कल ये वीडियो देखा होगा तो उनको पता चला होगा कि मैंने जो लेवल्स दिए थे हर एक लेवल पे अच्छा ट्रेड आपको मिला है, अच्छा लेवल्स आपको मिले हैं, अच्छा प्रॉफिट आपको मिले हैं जो लेवल आपको मैंने दिए थे उसके ऊपर। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बहुत मेहनत करके ये वीडियो बना रहा हूँ, आपके तरफ से एक लाइक एंड एक सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबाना चाहिए। प्लीज़ आप सब्सक्राइब का बटन दबाना मत भूलिएगा। और बहुत मेहनत करके ये वीडियो बना रहा हूँ तो आपके तरफ से एक सपोर्ट का बटन यानी कि सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबाना चाहिए। चलिए हम लोग डायरेक्टली चलते हैं जो लेवल्स मैंने दिए थे उन लेवल्स के ऊपर। और एक चीज़ आप ध्यान से इस चीज़ को समझ लीजिए, जो मैं लेवल आपको दे रहा हूँ हर एक लेवल आपको सही तरीके से फॉलो करना है, क्योंकि मार्केट पे पैसा कमाने के लिए जो लेवल आपको मिल रहे हैं उन लेवल को आपको रेस्पेक्ट करना ज़रूर चाहिए, क्योंकि मार्केट जो है सपोर्ट रेसिस्टेंस को रेस्पेक्ट करता है। जो लेवल्स मैंने दिए थे हर एक लेवल अचीव हुआ है और कल के लिए देखेंगे कौन सा लेवल अचीव हो सकता है। चलिए हम लोग चलते हैं स्टॉक के लेवल्स के ऊपर और कौन से कौन से स्टॉक पे बाय कर सकते हैं, सेल कर सकते हैं, बहुत सारी नॉलेज आपको इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। ओके, चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। पहला स्टॉक कौन सा रहेगा? पहला स्टॉक आपका BPCL का रहेगा। जी हाँ, भारत पेट्रोलियम का रहेगा। और हम लोग चलते हैं कि भारत पेट्रोलियम का मैंने जो लेवल्स दिए थे क्या वो लेवल आज अचीव हुए हैं या नहीं, बहुत सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से ज़रूर मिलेगा। और कहाँ से आपको बाय करना है और कहाँ से कल सेल कर सकते हो, बहुत जानकारी भी मिलेगा। कल मैंने आपको BPCL का जो लेवल दिया था वो लेवल यह था कि वन थ्री सेवेंटी सेवन का सपोर्ट और थ्री एटी फाइव का रेसिस्टेंस बताया था और थ्री एटी फाइव के ऊपर थ्री नाइन्टी फोर का टारगेट। तो आपने देखा होगा कहीं ना कहीं मार्केट ने जो है थ्री नाइन्टी फाइव का यहाँ पे टारगेट ऊपर का जो दिया था नाइन्टी फोर का, उसको हीट किया है एटी फोर के ऊपर ओपन होते ही, और मार्केट ने करीबन ऊपर गया, उसके बाद मार्केट नीचे एटी टू का लो लगाया, यानी कि सपोर्ट से रेसिस्टेंस और रेसिस्टेंस से दोबारा उसी सपोर्ट पे यानी कि उसी टारगेट पे मार्केट ने एक अच्छा मोमेंटम दिया है।
तो इससे ये पता चलता है जो लेवल्स मैंने आपको दिए थे वो लेवल आज के अचीव हो चुके हैं। तो कल क्या लेवल हो सकता है वो चीज़ आपको ज़रूर बताऊंगा। कल का लेवल ये रहेगा, सपोर्ट रहेगा 382 का। जी हाँ, आपका BPCL का सपोर्ट कल का रहेगा 382। 382 के नीचे आपको सेल करना है, 372 आएगा और 388 का रेसिस्टेंस रहेगा। 388 के ऊपर आपको बाय करना है। पहला टारगेट 396 और 404 के आसपास आपका दूसरा टारगेट रहेगा, सॉरी फोर जीरो फोर जीरो थ्री का दूसरा टारगेट। तो ध्यान से मैंने आपको कहा कि 382 के नीचे आपको सेल करना है, 382 के नीचे आपको सेल करना है और टारगेट 372, ध्यान रखना ये चीज़ को। और बाय अगर करना है 388 के ऊपर बाय करना है, 396 का टारगेट। ये हो गया आपको सेल करने का और बाय करने का मौका। अगर आपको 382 के ऊपर अगर मार्केट दिखे, 382 उसको अगर ब्रेक नहीं करता है, अगर उसके ऊपर सस्टेन करता है, बाय कर सकते हो। पहला टारगेट थ्री नाइन, 388 और 396, ये दो टारगेट आपके सामने हो सकता है। और अगर सेल करने की बात कहूँ, 388 के आसपास अगर जाता है, अगर उसके बाद अगर नीचे आता है 388 के नीचे भी सेल कर सकते हो। टारगेट जो है 382 और 372, ये दो टारगेट रहेंगे। तो एक जगह से बाय और सेल करने का मौका आपको ज़रूर मिलेगा, खास करके मार्केट को ट्रेंड देख के आपको ट्रेड लेना चाहिए। चलिए नेक्स्ट स्टॉक पे चलते हैं और नेक्स्ट स्टॉक पे क्या मोमेंटम हो सकता है वो सारा चीज़ आपको यहाँ पे एनालिसिस करके बताऊंगा। उससे पहले चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिए। बहुत मेहनत करके वीडियो बना रहा हूँ, तो आपके तरफ से एक लाइक का बटन और एक सब्सक्राइब का बटन जरूर दबाना चाहिए। चलिए हम लोग नेक्स्ट स्टॉक पे चलते हैं। नेक्स्ट स्टॉक पे क्या मोमेंटम हो सकता है बहुत सारा जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलेगा। ओके, चलिए नेक्स्ट स्टॉक आपका रहेगा IndusIndbank. और IndusIndbank पे भी मैंने कल लेबल दिए थे, वो लेबल क्या था एक बार थोड़ा आपको याद दिला देता हूँ। 804 के ऊपर, सॉरी 804 के नीचे 772 और 834 के ऊपर 840 और 870। तो एक बार नज़र डाल लेते हैं कहाँ और आया मार्केट ने। 845, यानी कि मैंने कहा 840 और 870, तो मार्केट ने कहीं ना कहीं 840 का हिट टारगेट जो है टारगेट हिट किया है और मार्केट ने नीचे ओपन हुआ। यानी कि मैंने जो लेवल आपको दिया था खास करके 804 से लेकर 834, यानी कि 804 पे ही मार्केट ने सपोर्ट लिया और उसके बाद 845 का जो टारगेट आपको देखने को मिला। हाई और लो है 84804। तो कहीं ना कहीं आपने इस पे पैसा ज़रूर कमाया होगा। और कल के लिए इस लेवल पे आपको इसके ऊपर क्या लेवल है वो चीज़ भी आपको बता देता हूँ।
IndusIndbank का कल का सपोर्ट रहेगा 804, सेम सपोर्ट रहेगा। 804 जैसे ही ब्रेक करेगा 775 आपका पहला टारगेट हो सकता है। जी हाँ, कहीं ना कहीं ये जो प्रीवियस डे का जो लो है उस लो को दोबारा रीटेस्ट करने की कोशिश कर सकता है। 804 के नीचे आपको सेल करना चाहिए, 775 आपका पहला टारगेट रहेगा। और अगर 804 के ऊपर दोबारा आज जैसे सस्टेन हुआ वैसे अगर सस्टेन करता है तो पहला टारगेट करीबन 825, दूसरा टारगेट 846, ये दो टारगेट आपको ध्यान रखना है। और कहीं ना कहीं अगर 825 के आसपास ये ओपन करता है 825 के आसपास, तो आप देखिए 825 के ऊपर जैसे ही चलेगा बाय करना है, 846 का पहला टारगेट रहेगा। अगर आपको लग रहा है 825 के नीचे अगर सस्टेन कर, कर रहा है और नीचे अगर आ रहा है तो सेल कर सकते हो। 804 और 775 दो टारगेट रहेंगे। सपोर्ट से कैसे बाय करना है कैसे सेल करना है मैंने आपको क्लियरली बता दिया हूँ। और I hope आपको वीडियो अच्छा लग रहा होगा। वीडियो के बाद जो मैं आपको समझा रहा हूँ बहुत चीज़ बहुत चीज़ आप समझ जा चुके हो। मुझे ये लगता है कि आपको पूरी बात समझ आ चुकी है कहाँ पे बाय करना है कहाँ पे सेल करना है। सपोर्ट पे आपको बाय करना है और सेल करना है, ये दो चीज़ मैं बता रहा हूँ। डिपेंड करता है, अगर सपोर्ट के नीचे है सेल करना है, सपोर्ट के ऊपर है बाय करना है, और रेसिस्टेंस के ऊपर है तो बाय कीजिए, रेसिस्टेंस के नीचे है तो सेल कीजिए। यही चीज़ें और कुछ नहीं है। जो टारगेट और जो सपोर्ट रेसिस्टेंस मैंने आपको बता दिया हूँ वो चीज़ को आपको ध्यान से आपको लेना है मार्केट पे, और बगैर सपोर्ट रेसिस्टेंस के कोई भी आप ट्रेड मत लीजिएगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट स्टॉक पे चलते हैं। और नेक्स्ट स्टॉक पे जाने से पहले एक चीज़ आपको ज़रूर रिमाइंड कर, करा देना चाहूँगा, प्लीज़ और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। बहुत प्रॉफिटेबल वीडियोस आपको इस चैनल के माध्यम से मिलते हैं फ्रेंड, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। अगर आपके पास थोड़ा वक्त है और ऐसे कुछ दोस्तों हैं दोस्त हैं आपके जिनको ये वीडियो का ज़रूरत है, उनको आप इस वीडियो का लिंक आप शेयर करके सब्सक्राइब करा सकते हो। तो अगर मेरे चैनल पे आप सपोर्ट करते हो तो आगे चल के आपको लाइव ट्रेडिंग सेशन आपको मिलेंगे, यानी कि लाइव मार्केट पे आपको ट्रेड मिल सकता है इस चैनल के माध्यम से। कहाँ पे बाय करना है कहाँ पे सेल करना है, डायरेक्टली मैं आपको लाइव आके इस चैनल के माध्यम से ज़रूर आपको बाय और सेल करने का मौका ज़रूर मिलेगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट स्टॉक पे चलते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट स्टॉक पे क्या मोमेंटम हो सकता है, कहाँ बाय करेंगे कहाँ सेल करेंगे और आज क्या हुआ है उस स्टॉक के ऊपर वो चीज़ भी हम लोग थोड़ा एनालिसिस करेंगे। ओके, नेक्स्ट आपका रहेगा Justdial. ऐसा कोई वक्त नहीं होगा जो जहाँ पे आपको मैंने Justdial पे ट्रेड दिया हूँ और लेवल बताया हूँ वो अचीव नहीं हुआ होगा। तो Justdial का मैंने कल का जो आ, कल का जो वीडियो पे मैंने क्लियरली बता दिया था, Justdial जो है आपका एक मिनट, सॉरी, कल मैंने आपको Justdial का लेवल नहीं दिया था, सॉरी, मैंने आज ट्रेड पे मैंने सबको दिया था Justdial के ऊपर, तो ठीक है कोई बात नहीं। चलिए हम लोग कल के लिए देखते हैं कल Justdial में क्या मोमेंटम हो सकता है और मार्केट कहाँ तक आ सकता है, वो चीज़ मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। तो Justdial का कल का सपोर्ट रहेगा 605, जी हाँ 605 का सपोर्ट रहेगा। जैसे ही 605 ब्रेक करेगा, नीचे सस्टेन करेगा, आप सेल कर सकते हो Justdial को और टारगेट आपका कहीं ना कहीं 575 होगा। जी हाँ, आपके सामने चार्ट ओपन है और मैं चार्ट पे समझा रहा हूँ। अगर 605 लेवल ब्रेक करेगा डायरेक्ट आप सेल कर सकते हो, पहला टारगेट आपका 575 हो सकता है और उसके नीचे भी जाता है तो 568। तो ध्यान रखिएगा ये लेवल बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है, अगर ये कट जाता है तो मार्केट नीचे आ सकता है और सेल कर सकते हो 605 के नीचे। अगर बाय करने का मौका अगर 605 के ऊपर सस्टेन करता है तो बाय कर सकते हो। पहला टारगेट करीबन आपका 617, six one, six one seven, जी हाँ 617 आपका पहला टारगेट रहेगा और दूसरा टारगेट रहेगा 630। जी हाँ, पहला टारगेट आपका आएगा 616, दूसरा टारगेट 630 और तीसरे टारगेट के और अगर मार्केट बढ़ता है तो मेरे ख्याल से यहाँ पे आपका 656 होना चाहिए। तो डिपेंड करता है मार्केट का ट्रेंड के हिसाब से, अगर मार्केट ये लेवल पे अगर होल्ड करता है तो हो सकता है एक अच्छा लेवल आपको ऊपर मिल सकता है। तो ध्यान रखिएगा 605 के नीचे सेल करना है और 605 के ऊपर बाय करना है अगर मार्केट सस्टेन करता है उसके नीचे या फिर उसके ऊपर। तो रेसिस्टेंस क्या होगा, रेसिस्टेंस एक बार चेक कर लेते हैं। रेसिस्टेंस रहेगा 617, जी हाँ ये मिड पॉइंट है और ये रेसिस्टेंस भी है। 617 के ऊपर अगर सस्टेन करता है तो बाय कर सकते हो। पहला टारगेट सिक्स जी सिक्स थ्री ज़ीरो आपका आएगा और 630 के ऊपर सस्टेन करता है तो 656। ये दो टारगेट को ज़रूर याद रखिएगा। अगर 617 के नीचे सस्टेन करता है तो सेल कर सकते हो। पहला टारगेट आपका 605 और 575 आ सकता है। I hope video अच्छा लग रहा होगा। वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साथ ही साथ दूसरों के साथ मेरे चैनल का लिंक जो है वो आप शेयर कर सकते हो। चलिए हम लोग नेक्स्ट स्टॉक पे चलते हैं और नेक्स्ट स्टॉक पे क्या मोमेंटम हो सकता है और कहाँ पे वो चीज़ बाय करेंगे, कहाँ पे सेल करेंगे, वो सारा चीज़ हम लोग एनालिसिस कर लेते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट स्टॉक पे चलते हैं। नेक्स्ट आपका रहेगा श्रीराम ट्रांसपोर्ट फाइनेंस रहेगा और श्रीराम ट्रांसपोर्ट पे मैंने जो लेवल दिया था, I hope आप सभी ने लेवल एंजॉय किया होगा। करीबन 1015 तक मैंने लेवल दिया था करीबन, और आपने देखा होगा 998 के आसपास मार्केट ने किया। तो ये होता है मेरा लेवल्स। और आप सभी को अगर इन लेवल के ऊपर भरोसा है, आज आपने अगर अच्छा पैसा कमाया है तो प्लीज़ श्रीराम ट्रांसपोर्ट के लिए एक लाइक और एक सब्सक्राइब ज़रूर बनना चाहिए। चलिए एक बार देख लेते हैं, कल मैंने जो दिया था मैं चेक कर लेता हूँ एक बार। कल जो मैंने लेवल दिया था श्रीराम ट्रांसपोर्ट का, कौन सा लेवल दिया था? कल मैंने श्रीराम ट्रांसपोर्ट का लेवल दिया था nine zero sorry eight nine zero eight nine zero का सपोर्ट और नाइन थर्टी वन का रेसिस्टेंस। अगर किसी ने यहाँ पे एट थर्टी वन के ऊपर बाई किया होगा, एट थर्टी वन के ऊपर मार्केट ने ओपन कर लिया नाइन वन सेवन और नाइन वन सेवन के ऊपर जैसे ही गया one nine thirty one, nine thirty one के ऊपर मैंने बहुत सारे लोग को बाई करने के लिए दिया था। और जो भी मेरे साथ ट्रेनिंग कर रहे थे, मेरे पास ट्रेनिंग कर रहे थे, उनको पता है, उन्होंने एनालिसिस करके मेरे एक बहुत अच्छे क्लाइंट, उन्होंने खुद एनालिसिस करके मुझे बताया कि सर ये श्रीराम ट्रांसपोर्ट ऊपर जाएगा। बोला कि हाँ ये बहुत ऊपर जा सकता है। उन्होंने भी कंफर्मेशन दिया, क्योंकि इसमें जो सिखाता हूँ मैं, जैसे एनालिसिस करता हूँ, मैं जिनको भी सिखाया हूँ वो सारे लोग अच्छे एनालिसिस करते हैं। अगर आ, वो क्लाइंट मेरे उड़ीसा से हैं, अगर उन्होंने उड़ीसा पुरी से हैं, अगर उन्होंने आज ये वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपने जो लेवल दिया था वो लेवल अचीव हुआ या नहीं हुआ है, और मैंने आपको जो सिखाया हो आपने सीखा या नहीं सीखा है, वो चीज़ आप ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। चलिए मैंने आपको बता दिया था कि 931 के ऊपर अगर चलता है 958 पहला टारगेट, और 958 के ऊपर जाएगा तो कहीं ना कहीं 1015 का लेवल आ सकता है। तो आपके सामने पूरा पिक्चर क्लियरली देखने को मिल रहा है। करीबन मार्केट ने कोशिश तो किया 1015 के ऊपर हिट करने के लिए, 998 के ऊपर उसने टॉप बना दिया। तो इससे आप ज़रूर इंस्पायर हुए होंगे। आपको एक अच्छा ट्रेड आपको यहाँ पे दिया था मैंने, आपको बहुत अच्छा ट्रेड, और ख़ास करके हम लोगों ने बहुत पहले प्रॉफिट बुकिंग कर लिया था, करीबन दो बार प्रॉफिट बुकिंग कर लिए थे हम लोगों ने, और सिक्सटी पे एक बार बुक कर लिए थे, उसके बाद हम लोगों ने एटी पे एक बार बुक कर लिए थे प्रॉफिट। पहले सिक्सटी पे बुक करने के बाद दोबारा नीचे आया, दोबारा नीचे बाई करके हम लोगों ने एटी पे दोबारा प्रॉफिट बुकिंग कर लिया। हमें ज़्यादा लालच अगर जब करते हो तो ज़रूर आपका लॉस होगा। तो चलिए हम लोग लेवल पर चलते हैं, कल क्या हो सकता है, कल यहाँ पे क्या हो सकता है, और ख़ास करके हम देखेंगे श्रीराम ट्रांसपोर्ट का सपोर्ट कहाँ पे है। 901 का सपोर्ट रहेगा श्रीराम ट्रांसपोर्ट का। जी हाँ, 901 के नीचे अगर चलता है तो पहला टारगेट आप 901 के नीचे आपको सेल करना है। 848 का पहला टारगेट आपका रहेगा। जी हाँ, 901 के नीचे अगर जाता है तो आपको सेल करना चाहिए। पहला टारगेट आपका 848, और उसके नीचे भी जाता है तो 803 आपका दूसरा टारगेट रहेगा। और जो भी सपोर्ट और रेसिस्टेंस है मैंने आपको बता दिया हूँ, आपको कुछ नहीं करना है। मार्केट जिस रास्ते जाएगा उसी रास्ते आपको अपना ट्रेड लेके जाना है।
तो चलिए हम लोग रेसिस्टेंस देख लेते हैं और कहाँ पे बाय कर सकते हैं और कहाँ पे सेल कर सकते हैं, वो मौका भी हमें कहाँ मिलेगा वो चीज़ हम लोग फिलहाल देख लेते हैं। और दोबारा रिमाइंड कर देता हूँ, अगर आपको लग रहा है कि एट नाइन ज़ीरो वन के ऊपर अगर सस्टेन कर रहा है उसके ऊपर भी बाय कर सकते हो। टारगेट कहाँ तक रहेंगे, रेसिस्टेंस रहेगा R one, R two, R three, nine forty nine, nine nine eight, one zero one five. तो ठीक है, देखते हैं रेसिस्टेंस कहाँ पे है। रेसिस्टेंस रहेगा 949, बहुत ऊपर है। अगर मार्केट कहीं ना कहीं 949 के ऊपर आसपास अगर ओपन करके उसके नीचे सस्टेन करता है, सेल कर सकते हो। सेम लेवल रहेगा टारगेट 901 और 848। अगर 949 के ऊपर अगर सस्टेन करता है, समझ लीजिए दोबारा 998 दोबारा रीटेस्ट होगा और 1015 आपका टारगेट भी अचीव हो सकता है। तो मैंने सपोर्ट रेसिस्टेंस आपको मैंने क्लियरली बता दिया। अगर आपको कल अच्छा ट्रेड मिल सकता है तो इस स्टॉक पे भी मिल सकता है। जिन्होंने आज कमाया है कल भी यहाँ पे इस स्टॉक पे कमा सकते हैं, एक अच्छा लेवल आपको मिल सकता है। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट स्टॉक पे चलते हैं। अगर अभी तक आपने लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किए, तुरंत लाइक कीजिए, तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को। चलिए नेक्स्ट स्टॉक पे चलते हैं। Okay, last and final stock आपका रहेगा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। मैंने आपको जो भी लेवल दिया था हर एक लेवल अचीव होते हुए आपको देखने को मिला होगा और ख़ास करके स्टेट बैंक ऑफ इंडिया पे अचीव नहीं हुआ होगा ऐसा कुछ डाउट नहीं है। चलिए हम लोग एक बार नज़र लगा के देखते हैं कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया पे मैंने जो लेवल आपको दिया था वो लेवल अचीव हुआ है नहीं हुआ है। SBI पे, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया पे मैंने कहा था 245 का, सॉरी 245 का सपोर्ट है और 253 का <clears throat> रेसिस्टेंस है और 245 के नीचे जाता है तो 238 आ सकता है। तो आपने देखा होगा रेसिस्टेंस 253 के आसपास मार्केट यानी कि 252 से मार्केट ने एक टॉप बना के वहाँ से नीचे धीरे धीरे आया, यानी कि जो लेवल आपको मैंने दिया था करीबन 253 उसके नीचे सस्टेन होने का मतलब यह है कि मार्केट सेल पे आ सकता है। और आपने अगर किसी ने भी अगर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को शॉर्ट किया होगा, सेल किया होगा, एक अच्छा पैसा ज़रूर बनाया होगा, यानी कि 245 और 339 तक आया, एक अच्छा पैसा आपने यहाँ पे ज़रूर कमाया होता। तो प्लीज़ अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक करना मत भूलेगा। चलिए हम लोग कल के लिए लेवल्स देख लेते हैं। ओके, कल के लिए आपका स्टॉक का लेवल्स रहेंगे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का। SBI का लेवल दे देता हूँ 238 के नीचे आपको सेल करना है, सपोर्ट है 238, 238 के नीचे अगर सस्टेन करता है सेल कर सकते हो। 231 पहला टारगेट आएगा, 231 पहला टारगेट और दूसरा टारगेट करीबन आपका हो सकता है 225, 225 का दूसरा टारगेट हो सकता है। पहला टारगेट आपका रहेगा 231, 31 के नीचे आपका 225। ये दो टारगेट ज़रूर याद रखिएगा। अगर दो सौ टू थर्टी एट के नीचे जाता है तो आपको सेल करना चाहिए।
अगर 238 के ऊपर सस्टेन करता है तो बाय कर सकते हो 245 और 253, ये दो टारगेट आ सकता है। चलिए रेसिस्टेंस पर चलते हैं। रेसिस्टेंस क्या रहेगा? 245, 245 का रेसिस्टेंस है। अगर कल आपको 245 के आसपास भी मिल जाता है तो आप सेल कर सकते हो। उसके नीचे 245 के नीचे टारगेट जो रहेंगे आपके करीबन 238 और जो बता दिया मैंने आपको 231। अगर 245 के ऊपर अगर सस्टेन करता है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया 245 के ऊपर 253 और 258 का दूसरा टारगेट रहेगा। मैंने आपको सपोर्ट और रेसिस्टेंस दोनों दे दिया हूँ, कहाँ पे बाय करना है कहाँ पे सेल करना है वो हर एक जानकारी मैंने आपको दे दिया हूँ। खास करके आपको कहाँ पे बाय करना है कहाँ पे सेल करना है वो भी बता दिया हूँ। प्लीज़ जो लेवल्स आपको मैंने दिया हूँ हर एक लेवल को फॉलो कीजिएगा, एक अच्छा ट्रेड आपको मिलेगा और एक अच्छा पैसा ज़रूर मार्केट पे बनाइए और मार्केट पे सक्सेस ज़रूर होइए। ये मेरा आपसे निवेदन है और आप सभी के लिए दुआ है। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को लाइक नहीं किया हो, अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो प्लीज़ आपको सामने ये जो सब्सक्राइब का बटन देखने को मिल रहा है तो सब्सक्राइब का बटन को ज़रूर दबाइएगा और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा। प्लीज़ और प्लीज़ निवेदन रहे आप सभी को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।